हुआ देखे इतना ज़्यादा में चुका है देखो चुटे चुटे वाले बहुत ही तेस्थी होती है हुज़ीदी हेलो दोस्तों फिर से स्वागत है आप लोग को एक और नए ब्लोग पे तो आभी जो है मैं आज का दिन पर दो दो ब्लोग बनाने के लिए कोशिश कर रही हूँ तो आज हम लोग बनाने वाले हैं लोकल बिस्कुट एक्चुले अभी बनाएंगे तो सबसे पहले जो है मैंने यहां पर आख को जला दिया है चुले पर एकदम मस्त करके जल रही है यह देखो आख का कलार इतना प्यारा है न तो और लेमो ने यहां पर केले के पत्ते भी ला दिया है इसको थोड़ा सा आख में सेकूंगे नहीं फटने के लिए फिर उसके बाद जो है नारेयल को कटिं कर दो हो जाएगा और यहां पर जिदा नहीं आज बिसकुट जो है थोड़ा सबनाएंगे इसमें जो है जो कूरी सिस्थर को बना दिया ता न ऊसी से है थोड़ा सबाज को थी यह राइस फ्लोर जो तो इस आज में सोच्रीए 145 कशिरा नेक्स करके बना लूँ तो मुझे ल held आती है सिम्पलल है बहुत ही तो जो हम लोग वैंक फिड़े कहते ना फ्रोग विसकुट जू एक्च्यली उसमें फ्रोग जीस नहीं है उसका नाम ही व्रॉग्वेला विसकुट ए तो हम लोग वैंक फिड़े कहें लेग बिसमें तो में बनाऊंगी अभी एन सबसे पहले पत्ते को थोड़ा सा इसमें सेखूंगी इससे अब इस सेखने की बाद जो है कलर एक्दम चेंज हो जाएगा यह देखो इसमें गैस आ रहे ना बाप आ रहे है यह देखो कलर एक्दम चेंज हो गया और मुसम ठीक नहीं है पारिज देने वाला है इसलिए जो है हम लोग का गर का मेंबर लोग जो है सुबह से लेकर काम कर रहे थे सभी आभी रेस करने में लग गए है दीदी और मम्मी जो मम्मी भी पुरा सुबह से लेकर काम कर रहे है दीदी और मैंने जो है कल का ब्लोग में कुछ भी नहीं है ताइम पास के लिए एसे लोकल बिसक्ट बनाएंगे खाएंगे बस इसे रहेंगे पेले मुझे मार रहा था देखो ना वह लक्री पुरा इस पर चब बारेल करते हैं अब जो है बिसक्ट बना दिया है में और लेमो ने अब बरतन बगरा को वस कर देती हू जो बिसक्ट बनाएती वही बरतन जो है यहाँ पर देखो ना पूरा चीपक गया है तो लेमो जो है अब आख पर बिथा दिया है बिसक्ट को यहाँ पर आख को भी ठीक कर रहा है तो पकने के बाद जो है छीता खाखे दिखाओंगे तो अभी सबसे पहले बरतन बगरा को कर देती हों और यहाँ पर जो है हम लोकल वाला बिसक्ट जो है बनके रेडी हो चुका है था यार अबिभा इंगे तो हम सभी और वहां पर अमीत और लंवो जो है वहाँ पर काम कर रहे है कर रहे हैं तो अभी हम सभी जो म्हाँ श분जछे करहां सी इकडम हो ममी खाओ यह देखने में इसे गंदा लगेगा पर गंदा नहीं है दोस्तों यह उसका उपर में दाल लेते हैं इसलिए इसकालार हो गया है यहां से खोल लेते हैं वाव यह देखो लुकिंग तेस्टी तेस्टी यह मजाएगा आधी वाव यह देखो अभी वाव वाव है व्यज़के विशकोट क्यम परयं भॉणिम्ह। है दोगहे ए व्यज़ादिव एं उं वहाँ निढ़ादेगे यह घृँघ में अंशादब वहादार है क्रण दोस्तों मोसं भी उतना थीक नहीं है अभी तक मेने नहीं नाया बहुत ही जद्धा थंड़ा लग रही है तो गर की काम जो है लिंव करेगा पानी उथाना है बातरूपर भी पानी रखना के साथ तो उसी का सब्जी जो है में आज मिलता है तो बना के खाऊंगी तो अभी जाते हैं सीधा चारो तरफ गुमेंगे ना कहां पर मिलेगा चलो तो हम लोग पहुन चुके हैं यहां तो दिदी जो है यहां पर उठा रही है एकनम छोटे-छोटे वाले यह देखो छोटे- इस साल मिलेगा कि नहीं तो अभी में भी उठा लेती हूं यहां से कुजुदी हम लोग कहता है हुजुदी क्योंना सब्सक्राइब तेस्टी होता है तो दिदी पुरा पानी का अंदर पर जा जाके लेके आ रही है यह देखो वाव मजाएगा ना इसको जो है आज खाने पाएंगे क्योंकि यह पुरा पानी पानी हो जाएगा ने तो जीप हम लोग का खुजली हो जाएगा ना तो आज खाने पाएंगे तो इसको जो हम लोग लग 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 शुखा देते है ना उसी जगा पर जो है रखेंगे फिर थोड़ा तोरा पाने सुखेगा कल का दिन पर हम लोग खाप आएंगे एक बार तो खा सकेंगे बहुती तिस्ती होगा अभी फिर से इस साइट का दीदी लेखे आ रही है में भी पानी का अंदर गई तो खुजली हो रही है इधर में हो जाएगा न यहां से एकी सब्दी मिलेगा बाके तो हम लोग गर जा रहेते दोस्तों जाते जाते जो है फिर से हमें फिदला थान मिला है एक जम छोटे चोटे वाले बेचे हुरु हुरु आसे कोई बाद नहीं यह चल जाएगा आने के लिए लाइक बन गया है यह देखो लेकी जाएंगे ना पुरा देखो यहां पे तो है हा यहां आने के फाइदा दोदो हो गया ना देखो मात इतना जाद है दोदो सब्जी मील रहा है यहां देखो इसके में तोरो है यहां देखो यहां देखो इसमें इतना जादा है वाब बभी बभाब ना हो। हमें इतना मिला है और भी मिलने वाला यहां इतना जादा ना यह पुरा पूरा लिखे का पास में है तो सबी यहां से खाकर चला गया होगा ऑचाना कीभी चाही है इतना अच्छा है ना बाप्रे पिछे में देखो ना और वहां आगे पर भी अरे में भी तोर लेती हूँ यह देखो यहां पर बाप्रे इतना अच्छा अच्छा बहुत बरिया हुआ है आने का फाइदा हो गया सबजी सबजी मजा रहेगा है अच्छा हो गया फाइदा इसलिए जो है हम लोग जंगल गुमता है पहले भी पिछले साल में दीदी और में बैंबुशुत लेके आयते हूँ दार बहुत दूर जब इसकुटी को नया नया लिया था उस ताइम पे तो आहां भी दीदी भी अकिली है उतना जा नहीं पाती है वहां पर जंगल है तो बैंबुशुत छोटे-छोटे वाले हैं तो मिलना था नहीं तो तो अभी में भी पेट बड़ा हो गया जदा दूर भी नहीं जा सकती हो गया कि दोस्तों मेरा उंगली पर जो है एक तो लीच ने पक रहा है अभी इसको फेकना पड़ेगा कहां गया और भी है क्या काल के लिए तो सब्जी बन चुका है आज तो दिनर में तो रहा हो अच्छा सब्जी है वह लेमो का ब्लोग में दिखने को मिलेगा वह सब्जों में नहीं दिखाऊंगी क्योंकि दोनों का सेम्तु से हो जाएगा यह बस हम लोग काल के लिए जुगार काल मंदिर पर खाना परुस्टना पड़ेगा ना इसको बज़े से तो गर पर पहुंच चुके है अभी में नहांगी थंदा लग रहा है बहुत फिर भी नहाना और सब्सक्राइब करने के बाद हम लोग जो है दिनर करने के बाद फिर से सो गए हो जो बहांगी नहीं काल मंदिर विए कर रहें तो यहां चुते चुते करके यहां पर तुक्रा कर रही है और वहां पर क्या है तेरोलिफ्स का सबजी यहां पर पकाने के लिए दिया है इसमें जो है सबसे पहले ड्राइफिस दिया और मीर्स नमक वो सब दिया है हल्दी नहीं दिया तो इसको जो है इससे पकाना पड़ेगा फिर उसके बाद आप लोग को प्रोसेस दिखाओंगे कैसे-कैसे हम लोग तो अभी थोड़ा सा फेस पर जो है क्रीम लगा लेती हुआ इसकी जो है अजीब सा लगता है क्रीम नहीं लगाने से इतिनी थंदी लग रहे हैं काल पुरा बारिश दिया था जब अपने रूम पर सोने के लिए गए ते उस ताइब पुरा बारिश इतना और जोर ज अब भी तो बस यह तरो लिप्स एंड वो फीडल अटफानी होगा बाकि कुछ है नहीं न मैंने फेस पर जो है क्रीम लगा लिया है दीडी जो है अभी यहां पर फिर से ले पनपल कटिंग कर रही है इसको जो है छोटे-छोटे करने के बात वहां तेरो लिप्स का साथ मी अब देना पड़ेगा उसको क्या वह एक तुम छोटे-छोटे करके ड्राय करना है क्या यहां पर थोड़ा सरग देया है यह आज दिनर में खाने के लिए होगा वह सब जो है मंदिर पर लेके जाने के लिए यहां पर जो है तेलो लिप्स कर दिया है तो उसका जूल जो है उसे खुटना पड़ेगा यह देखिए दोस्तों यहां पर पुरा सब्जी जो है तालारी चेंज हो गया तो हम सोच रहे है कि थोड़ा सा जूल जूल रखने के लिए जूल तो चाहिए होगा बीना जूल का गला में अकट जाएगा फिर से फिरलाट फन को पकाना तो यहां पर हो चुका है अपना तेरो लीव्स एन यह एले पैनपल का सब्जी मिक्स करके बनाई है दीदी ने थोरा सा जूल जूल रखा है इसको जूल नहीं रखने से गला में आटक जाएगा अभी इसको पकाना है तो मैं इसको जो है तेबरी का वहां पर रख देती हू पुरा गर्मा गरम और यहां अंदर पर जो है मैंने चावल को भी चडा दिया है यह भी अभी सीटी मारने वाला है तो यहां पर फिदल भान को भी दे दिया है इससे थोरा सास उठना पड़ेगा जूल को बस लास में यह सबजी दोनों सबजी से हो जाएगा फिर उसके बा का प्लाम का पेर पर जो है फूल निकल आए है यह देखो यहां पर सपेद सपेद करके जो अभी जो है कुछ दिनों के बाद जो है प्लाम लगने वाले है और यहां पर भी वह पापाया एक तो पंग्या है उसे अभी तोरना पड़ेगा इसी बैंबुस से जो हो घरा घर्जा नेगर घर जा ठाना बागिरा जहने पेकिंग करें यहां पर तो चाबल दे दिया है और यहां पर उसे जो है खिल्म लेकिश जाएगा हम लोग ने जा पाएंगे बहुत ही दूर पेडल पेडल जाना और इसकुती भी नहीं है इसकुती होने से दीदी नहीं तो मम्मी जाने वाले तो अभी लम्मो को देना पड़ेगा तो हम लोग जो है अभी यहां पर हमारा खाना खाके फिर से जाएंगे अपने रूम पर अभी क्या ही करें बाहर पर मौसम हालत खराब ह बारिज के बुंदेगी अभी फिर से अपना रूम पर जो है सोना पड़ेगा ठंदा भी लग रहा है न सभीको अब ब्रेक्पास्का करने के बाद अभी फीर से गुमने के लिए जा रहे है प्रियंका का गर पर तो मंदिर पर जो खाना पेकिंग किया था वह जो है लेमो ल अब लगरी है, पुरा सॉल को होड़ना पड़ा है, ये मम्मी ने पिछले साल में दिला दिया था, शापसों में, विसका तो बिहार का सॉल पहना है, ये देखो, अचाहें नहीं होई, मेरा वालात एक दम को द्रेश ले समाल के रख दिया में, तो अब है तो अब जाते है, थ आदे रस्थे पेर तो बेर का पेर यहां पर नहीं पिद आए आबDAY हम और भीस प्लेए कुरा भी यह उत्षास बीर इसमें भी लाल लाल वाले यह देखो इसने बड़े बड़े बेर है करना पड़ेगा बेर खाखा के जाते हैं यह देखो इसको पानी तो नहीं है बस इसे पोस्नी पोस्नी के बाद खाना पड़ेगा इतना मिठा है बाप प्रे बहुत बरिया है और इतनी मिठी है बरिया और एत किलोमीठर ऐसे चलना पड़ेगा पहां चुके है तो उनका गर जो है अगदम नया नया गर जो है अभी पूरा एक्साइट है पेशे तो पुराना गर है पर यह लोग नया नया वह हुआ है इसके वजह से तो नया गर देखने के लिए थुरा एक्साइटमेंट रहती ह बार-बार आते है ये लोग मसरुम दुन बले जाते है जंगल की हो पुरा अंदरा है किचन देखे गा हम तो ये देखो बस वीडियो में दिख ते रहता है प्रयंका का खेचें यहां पर उप Watch be बढ़िया हुआ है एकदम हैपी फेमिली उसका भी एक नना सा मुनना सा बच्चा आने से एकदम पुरा परिवार जो है स्वीट है फेपी फेमिली हो जाए है अभी हम सभी यहाँ पर गपे सपे लड़ा रहा है तो हम लोग भी चले जाएंगे बहुत ताइम हो गया यहाँ प एक ने बलब किसा